Welcome to Math Solutions Foundation. इस वीडियो में लोकेट करेंगे root thirteen on the number line. तो number line पर, जैसे कि number line हमारे पास है, यहाँ पर रूट थर्टीन कहाँ लाई करता है हम कैसे बताएंगे। जैसे कि जीरो यहाँ है और जीरो के बाद रूट थर्टीन कहाँ होगा, एग्जैक्टली उसका पोजीशन फाइंड करने के लिए हमें यूज़ करना होगा कुछ इंस्ट्रूमेंट्स, जैसे कि एक रूलर या कंपास या प्रोटेक्टर में से दोनों में से कोई एक यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यूज़ करूँगा प्रोटेक्टर। जो हमारा फर्स्ट स्टेप है वो ये है कि जो यहाँ रूट थर्टीन दिया हुआ है उसमें जो थर्टीन है उसको हम लिखेंगे as sum of squares of two natural numbers. Thirteen को ब्रेक कर सकते हैं नाइन प्लस फोर, और नाइन और फोर क्या है, नेचुरल नंबर्स हैं और स्क्वायर नंबर्स हैं। तो हम इनको स्क्वायर्स के फॉर्म में लिख देंगे, मतलब कि three square plus two square. ये फर्स्ट स्टेप है, आपको ये करना ही करना है। क्यों ऐसा करना है? क्योंकि तभी तो थ्री और टू मिलेगा। ये जो थ्री और टू मिला हमें, इन्हीं का यूज करके तो हम यहाँ पर ड्रा करेंगे, लोकेट करेंगे एग्जैक्ट पोजीशन किसका, रूट थर्टीन का। तो चलिए यहाँ पर जो थ्री है इसको देख करके सबसे पहला जो स्टेप यहाँ पर हम ड्रा करेंगे वो ये है कि थ्री सेंटीमीटर हम जीरो पॉइंट से ड्रा कर लेंगे पहले पहले। तो हम इसको जीरो पर रख लेते हैं। तो मैंने थ्री पर रेड डॉट ले लिया है। अब इस थ्री पॉइंट जो मिला, ये जो थ्री पॉइंट मिला, यहाँ पर हम एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रा करेंगे। ठीक है, परपेंडिकुलर लाइन ड्रा करने के लिए हमें यूज करना होगा प्रोटेक्टर। तो हमने रेड डॉट पर रख दिया है। देखिए ये थ्री के डायरेक्शन में ही ये हमने रखा है, एग्जैक्टली एग्जैक्टली हम फाइंड कर रहे हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम 90 डिग्री का जो पॉइंट है वहाँ पर एक पॉइंट ले लेंगे। तो हमने यहाँ पर देखिए 90 डिग्री पर हमने एक पॉइंट ले लिया और इस पॉइंट को और इस पॉइंट को दोनों को ज्वाइन करेंगे। साफ साफ देखें तो यहाँ इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन करेंगे। यहाँ से यहाँ तक क्या है, थ्री सेंटीमीटर मिल चुका है, तो इसको हम लिख लेते हैं। अब इस रेड डॉट को और इस रेड डॉट को ज्वाइन कर देते हैं। तो ये हमने ज्वाइन कर दिया, हमें परपेंडिकुलर लाइन मिल चुकी है। देखिए यहाँ पर टू है और इस टू को देख करके हम यहाँ पर इस परपेंडिकुलर लाइन पर एक पॉइंट लेंगे। यहाँ पर टू, जीरो से टू पॉइंट तक इस पॉइंट, इस पॉइंट को लेंगे। तो हमने देखिए टू पॉइंट को मार्क कर लिया है। इनका नेमिंग कर लेते हैं। इस पॉइंट को जो है हमने पाया था टू सेंटीमीटर पर, उसको ले लेते हैं बी, ओ बी को ज्वाइन करेंगे तो ये हो जाएगा। अब देखिए ऐसा बनाने के बाद हमें जो पाइथागोरस प्रिंसिपल है, पाइथागोरस थ्योरम है, उसका यूज करना है। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है कि यदि कोई राइट एंगल ट्रायंगल है और ये राइट एंगल ट्रायंगल है भी, ओके, ओ ए बी क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है, और इस राइट एंगल ट्रायंगल में जो ये ओ ए है वो बेस है। तो जो पाइथागोरस थ्योरम कहता है वो ये कहता है कि जो यहाँ पर ओ बी है, जो हाइपोटेनस है, उसका स्क्वायर यदि करेंगे तो वह इक्वल होगा ओ ए और ए बी के स्क्वायर्स के सम के, मतलब कि O A square plus A B square कर दें तो हमारा ओ बी स्क्वायर के बराबर आ जाएगा। इसका मतलब कि जो ओ बी है वो हम फाइंड कर सकते हैं, सिंपली यहाँ पर हम लिख सकते हैं under root of three square plus ये two under root of two मतलब ये टू स्क्वायर। तो यहाँ पर जो ये वैल्यू सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, यही तो मिलेगा रूट थर्टीन। इसका मतलब कि जो ओ बी है, ओ बी का लेंथ है वो हमने एग्जैक्टली फाइंड कर लिया रूट थर्टीन। तो ये ओ बी का लेंथ यदि पता चल गया तो इसी को हम यदि इस number line पर प्रोजेक्ट कर दें तो जहां पर ये आर्क कटेगी यहां पर आकर के, बस वही पॉइंट होगा हमारा। चलिए यूज करते हैं कंपास, और कंपास से फाइंड कर लेते हैं कि वो पॉइंट number line पर कहाँ होगी। कंपास का लेंथ यहाँ ओ बी लेंथ जितना भी होगा उतना हम एडजस्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से एक आर्क खींचेंगे, यहाँ पे आर्क खींचेंगे, ये आर्क जहाँ पर number line पर स्ट्राइक करेगी, ये जो हमें पॉइंट मिला यहाँ पर, यही पॉइंट है जो रूट थर्टीन है। तो हमने एग्जैक्टली यहाँ पर रिप्रेजेंट कर लिया रूट थर्टीन को। ठीक ऐसे ही जैसे हमने रूट थर्टीन को रिप्रेजेंट किया है, ठीक ऐसे ही आप रूट टेन और रूट सेवनटीन को भी कर सकते हैं, क्योंकि आप रूट टेन को भी लिख सकते हैं sum of squares of two numbers, मतलब ये लिख सकते हैं three square plus one square. और ठीक ऐसे ही रूट सेवनटीन को भी लिख सकते हैं under root of four square plus one square, isn't that. तो यदि आप ऐसा लिख सकते हैं तो आसानी से आप यहाँ पर ठीक ऐसे ही एग्जैक्टली करके आप रूट टेन और रूट सेवनटीन का फाइंड कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर एग्जैक्टली फाइंड कर लिया रूट थर्टीन। तो जीरो से लेकर के देखिए जीरो से रूट थर्टीन यहाँ पर है, मतलब थ्री सेंटीमीटर के आगे ही होगा बिल्कुल। यदि हम स्केल से थोड़ा सा देखें कि स्केल से वो किस पॉइंट पर लाई करेगा, तो let us see it. देखिए यहाँ जीरो है और हम चाह रहे हैं कि यहाँ पर जूम करके देखें कि ये पॉइंट कौन सा है। यदि जूम करेंगे यहाँ पर आपको पॉइंट मिल रहा है, तो एग्जैक्टली पॉइंट वो नहीं देख पाएंगे, बट आपको ये तो पता चल गया कि फोर से, फोर से लेस यहाँ पर है और थ्री यहाँ पर है। ये जो थ्री पॉइंट है, ये, ये पॉइंट थ्री है और थ्री से आगे है और इस पॉइंट तक। तो एग्जैक्टली हमने पता कर लिया कि वो कहाँ पर लाई करेगा। तो ऐसे आप एग्जाम में यदि क्वेश्चन पूछता है तो आप ऐसे ही एग्जैक्टली ड्रा कर सकते हैं। बस आपको ये फाइंड करना है थ्री और टू। यदि आपने फाइंड कर लिया तो आसानी से यहाँ पर लोकेट कर सकते हैं। एक बार यदि हम रिवाइज करना चाहें इसको शॉर्टकट में तो कैसे करेंगे, देखिए ध्यान से। पहले रूट थर्टीन को ब्रेक कर लेंगे sum of squares of two natural numbers, तो नाइन और नाइन और फोर मिलेंगे। अब ये इनको लिख सकते हैं three square plus two square. यहाँ जो थ्री है, ये थ्री को देख करके ये जो थ्री है, इस थ्री को देख करके पहले पहले आप जीरो से ड्रा करेंगे थ्री सेंटीमीटर ये, उसके बाद ये जो पॉइंट मिला ए, इस ए पॉइंट पर परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे यूजिंग कंपास और प्रोटेक्टर, और ये ड्रा कर लेंगे। उसके बाद से इस पर ओ ए बी लेंगे एक पॉइंट जो टू सेंटीमीटर होगा। आप ड्रा कर सकते हैं स्केल का यूज़ करके या फिर प्रोटेक्टर का यूज़ करके आप ऐसे आर खींच सकते हैं कंपास यूज़ करके। ये बी पॉइंट मिलने के बाद ओ बी ज्वाइन कर देंगे तो हमें ओ ए बी एक ऐसा राइट एंगल ट्रायंगल मिलेगा जिसमें पाइथागोरस थ्योरम के अनुसार हम लिख सकते हैं कि O B square equal to O A square plus A B square. तो यहाँ पर हमें रूट थर्टीन मिल जाएगा एग्जैक्टली। तो ओ बी का लेंथ हमें मिल गया, तो हम क्या करेंगे, इस ओ बी को प्रोजेक्ट कर देंगे यहाँ पर, तो ये रेडियस तो बराबर ही होता है, तो जो पॉइंट यहाँ मिलेगा वही पॉइंट होगा रूट थर्टीन। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक they सकते हैं एक। और यदि कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। I will listen to that and I will always reply. Okay, it is my personal guarantee. Thank you so much for watching. Bye.